हेलो एवरीवन, आज है 19 मई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Manappuram Finance के बारे में। 95 रुपीस से भी नीचे शेयर ट्रेड कर रहा है, भयंकर गिरावट आज आई है, तकरीबन 10% तक ये टूट चुका है और उसकी वजह है इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स। कंपनी के नतीजे आए, नतीजे कुछ खास अच्छे नहीं थे, शेयर टूटना लाजमी था और मार्केट आज वैसे भी भयंकर गिरावट दिखा रहा था। तो जाहिर सी बात है, जहां दिग्गज से दिग्गज शेयर 5-5% की गिरावट दिखा रहे थे बिना किसी रीजन के, वहां Manappuram Finance जिसके नतीजे अच्छे नहीं आए थे और उसमें ऐसे माहौल में, ऐसे बाजार में 10% की गिरावट कोई हैरानी की बात नहीं है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भैया खरीदारी के मौके हैं कि नहीं और जो रिजल्ट्स आए हैं वो कैसे हैं। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Manappuram Finance 94 रुपीज़, 95 रुपीज़ का शेयर एक महीने में अगर आप देखो, इवन आज के दिन में अगर देखा जाए तो ये काफ़ी हद तक टूटा था, 92 रुपीज़ तक चला गया था। ये बाउंस बैक दिखाने की कोशिश करी, फिर टूट गया, फिर बाउंस बैक दिखाने की कोशिश करी, लेकिन फिर भी 10% की गिरावट तो वैसे भी रही यहाँ पर और एक महीने में 18% तक ये टूट चुका है। 121 रुपये से टूट कर नीचे आया था, बाउंस बैक भी किया थोड़ा बहुत, लेकिन अब वापस टूट रहा है। एक साल की अगर हम बात करें तो 40% तक टूट चुका है। कहाँ से टूट कर आया है? आधा हो चुका है, उससे ज़्यादा टूटा है अगर इसके हाई से कंपेयर करेंगे। 220 रुपये का शेयर जो पिछले साल नवंबर को था, 220 रुपये का शेयर आज 100 रुपये से भी कम है। तो हैवी करेक्शन आया है यहाँ पर। 5 साल में अगर देखो तो सिर्फ 4% का ही ग्रोथ है और इस बीच जो 5 साल का भी जो लो था वो 70 रुपए के आसपास था, 70 रुपए के आसपास तेजी आई थी। कोविड के वक्त भी ये 92 रुपीस तक गया था। जब इंडिया में 2020 में कोविड पहली बार आया था, मार्केट की हालत सबसे ज़्यादा ख़राब थी, ऐसे में 92 रुपीस तक ये शेयर गया था। उसके बाद अब ये उस लेवल पर जाने की कोशिश कर रहा है। Manappuram Finance की मैं बात करने जाऊं तो Manappuram Finance में देखा जाए तो कंपनी मिड कैप शेयर है, 8000 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखें तो 3 करोड़ से भी ज़्यादा के हैं, बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर इसके ट्रेड हो रहे हैं। गिरावट की जो वजह है वो इनके नतीजे है। कंपनी को मार्च क्वार्टर में 1485 करोड़ का रेवेन्यू कमाया है कंपनी ने, जो पिछले साल भी उतना ही था, 1485 करोड़। पिछले क्वार्टर में, सॉरी पिछले क्वार्टर में उतना ही था, लेकिन पिछले साल 1622 करोड़ का था। तो पिछले साल के मुकाबले गिरावट है, पिछले क्वार्टर के मुकाबले कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा है। प्रॉफिट भी 260 करोड़ के आसपास का, 261 करोड़ का हुआ है इनको प्रॉफिट, जो पिछले क्वार्टर में भी इतना ही था, 261 करोड़, लेकिन पिछले साल 468 करोड़ का प्रॉफिट था। तो उसके मुकाबले बहुत, बहुत बड़ा करेक्शन आप कह सकते हो यहाँ पर कि 44% का डिक्लाइन आया है ईयर ऑन ईयर की अगर हम बात करें तो, क्योंकि कंपनी ने पिछले साल इसी क्वार्टर में 465 करोड़ से भी ज़्यादा का मुनाफा कमाया था।
और नतीजे के बाद मैनेजमेंट की कमेंट्री भी आई है कि भैया उन्होंने ये कहा कि profit after tax has been affected temporary due to shifting of high yield to lower yielding gold loan. We have reduced our operating expenses during this quarter and we intend to maintain it this level. और ये इन्होंने भैया अपने इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन के दौरान ये सारी चीज़ें कही भी है कि we are focusing more on collection efficiency and quality growth of इनकी जो लोन बुक है उसको लेकर। खास करके देखो कंपनी का जो गोल्ड लोन पोर्टफोलियो है उसको बढ़ाने पर कंपनी फोकस कर भी रही है। और कंपनी डेफिनेटली कोविड के वक्त में जहां भैया लोगों के रोज जहां लोगों की नौकरियां जा रही थी वहां लोगों ने भैया सोना गिरवी रख के भी पैसा लिया था। यहाँ पर Manappuram Finance की हम बात करें तो Manappuram Finance में according to money control user सिर्फ 19% लोग ही है जो बेचने की बात करें। देखो अगेन मैं कह रहा हूँ इस लेवल पर तो मेरी बेचने की सलाह नहीं है। रीजन सिंपल है कि भैया मा, माहौल बहुत ज़्यादा खराब 2020 में था, तब 92 रुपीज़ से बाउंस बैक दिखाया था इसने, इस बार 94 पर आया है। बहुत बड़ा हैवीली करेक्शन मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं, लेकिन ऑलरेडी काफ़ी टूट चुका है, 220 रुपये से ये 94 95 पे आ चुका है, तो ऑलरेडी काफ़ी ये टूट चुका है। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए तो कंपनी के रेवेन्यू बढ़ रहे हैं। आप देखो 3,300 करोड़ के रेवेन्यू 6,300 करोड़ पर आ चुके हैं। और हालांकि 2022 में ये रेवेन्यू या तो थोड़े से कम होंगे या इसके आसपास ही होंगे, क्योंकि भैया रेवेन्यू उनके डिक्लाइन ज़रूर हुए हैं। ऑलमोस्ट 5,500 से 6,000 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू होंगे, जो 2021 से तो कम ही नजर आएंगे। जहां तक बात करें प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट में तो हैवीली गिरावट आपको देखने को मिलेगी। जहां 2018 में 675 करोड़ का इनका प्रॉफिट था, वो 950 करोड़ रहा फाइनेंशियल ईयर 2019 में। 2020 में ये 1480 करोड़ और 2021 में ये 1724 करोड़ तक पहुंच गया। ग्रोथ था, आप देखो लगातार तेजी हमें देखने को मिल रही थी, लगातार यहाँ पे ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा था, लेकिन 2022 में इस पे ब्रेक लगा है। इनका जो प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा ये 1200 करोड़ के आसपास न, आपको नजर आ सकता है, 1000 से 1200 करोड़ के आसपास, जो कि 20 के मुकाबले और 21 के मुकाबले कम होगा। और यही वजह भी है कि शेयर टूट रहा है अभी के वक्त में Manappuram Finance का। Manappuram Finance की अगर हम बात करने जाए तो खरीदारी करने का सही मौका है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है। और देखो इतनी गिरावट के बाद जाहिर सी बात है 6.5 के आसपास का इसका पी है, जबकि सेक्टर पी 20 के आसपास है, मतलब सस्ता तो बहुत है ये। 93% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, खरीदारी करने के मौके भी है, वो शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा डिविडेंड पे कर रहा है, लॉन्ग टर्म में पैसा बना है, करंट प्राइस भी कम है। इसकी होल्डिंग्स की अगर हम बात करें तो 35.06% की होल्डिंग किनके पास है? प्रमोटर के पास। म्यूचुअल फंड ने बड़ी खरीदारी करी है और लगातार कर रहे हैं। जून क्वार्टर में अगर आप देखोगे तो 9.69% की होल्डिंग थी म्यूचुअल फंड की, जो अब बढ़ के हो चुकी है 14.44%। डोमेस्टिक की बात करें तो 1.22% की होल्डिंग बढ़ के हो चुकी है 1.36%। एफ आईज भैया हर पिछले कुछ क्वार्टर से एफ आईज ही है जो बिकवाली के मोड में है। हर बड़ी कंपनी में, हर छोटी मोटी कंपनी में एफ आईज लोग बेच रहे हैं, डोमेस्टिक वाले खरीद रहे हैं। 34.81% की होल्डिंग 29.83% पर आ चुकी है। रिटेल वालों की 15.80% की होल्डिंग आ चुकी है 19.31%। मतलब म्यूचुअल फंड्स खरीद रहे हैं, डोमेस्टिक्स खरीद रहे हैं और रिटेल और अदर्स पार्टी खरीद रही है। एफ आईज लगातार बिकवाली पर बिकवाली करती जा रही है यहाँ पर। देखो Manappuram Finance को लेकर मैं मानता हूं कि कंपनी में भैया बहुत हैवी करेक्शन आया है, काफ़ी हद तक टूट चुका है, लेकिन मैं ये नहीं मानने को तैयार हूं कि कंपनी डूब जाएगी। कंपनी नहीं डूबने वाली, कंपनी बनी रहेगी और कंपनी के प्रॉफिट्स हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ ये भी है कि इनको भैया प्रॉफिट में अब बढ़ोतरी दिखानी पड़ेगी। अब 250 करोड़ के प्रॉफिट नहीं चलेंगे, इनको कम से कम 300 से 400 करोड़ के प्रॉफिट क्वार्टरली रिपोर्ट करने पड़ेंगे और जब तक वो नहीं होता है डेफिनेटली इस कंपनी के ऊपर प्रेशर रहेगा। Manappuram Finance को लेकर मैं यही कहूँगा कि खरीदारी करी है तो बने रहो, ऑलरेडी काफ़ी टूट चुका है। कोई अगर थोड़ा बहुत भी करेक्शन यहाँ पर आएगा तो नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके भी बनेंगे यहाँ पर। तो खरीदारी करिए तो पहली चीज़ तो बने रहो यहाँ पर, डर के भागने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, डेफिनेटली मुझे लगता है कि खरीदारी के मौके हैं, लेकिन मार्केट थोड़ा सा अनस्टेबल है, बहुत सारी अनसर्टेनिटी बनी हुई है। तो ऐसे में कभी भी किसी एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स खरीद के मत बैठ जाइएगा, धीरे धीरे ऐड करिएगा और लॉन्ग टर्म के लिए ऐड करिएगा। एटलीस्ट लॉन्ग टर्म भी नहीं, मतलब ये वो कंपनी है जिसको मैं लॉन्ग टर्म के लिए भी रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं मानता हूं कि यहाँ पर नीचे के लेवल पे खरीदारी के मौके बनेंगे और ऊपर प्रॉफिट लेकर भागने वाले ही मौके बनने वाले हैं शॉर्ट टर्म के लिए। तो वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Manappuram Finance के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.